सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका Caruniversity की एक नई वीडियो में। आज आपके सामने Scorpio n का मिड वेरिएंट Z6 variant है और यही सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मुझे क्यों लगता है वो आज इस वीडियो में हम देखेंगे। Scorpio को लॉन्च होते बहुत दिन हो चुके हैं, फिर भी इन्होंने बेस वेरिएंट या फिर मिड वेरिएंट देना अभी चालू किया है। मतलब इन इतने दिनों से ये टॉप मॉडल ही डिलीवर कर रहे थे, तो अभी ये Z4 variant और Z6 variant भी डिलीवर करना चालू कर दिए है। तो अब इस वीडियो में हम देखेंगे Z6 variant इसका कितना ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है और इसमें हमें क्या-क्या मिलता है और क्या आपको 6-7 लाख रुपए बचाने चाहिए टॉप मॉडल लेने के अलावा ये Z6 variant लेना चाहिए, तो इसी का जवाब आपको एंड में ज़रूर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इस वेरिएंट की जो एक शोरूम प्राइस है वो रहने वाली है 16 लाख रुपीज़। Z6 manual की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आपको इसमें ऑटोमेटिक लेना है तो आपको ऑटोमेटिक के लिए 2 लाख रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, जो कि 18 लाख रुपए एक शोरूम प्राइस हो जाएगी इसकी। बहुत ज़्यादा ही प्राइस डिफरेंस है मैनुअल और ऑटोमेटिक में, 2 लाख रुपए आपको एक्स्ट्रा देने पड़ रहे हैं। तो आप सोच समझ के ले सकते हो, आपकी प्रायोरिटी जो होगी उस हिसाब से। चार हज़ार छः सौ बासठ एम एम इसकी लेंथ है, उन्नीस सौ सत्रह एम एम इसमें विड्थ मिलती है और सत्ताईस सौ पचास एम एम का व्हील बेस क्लेम करती है कंपनी। ग्राउंड क्लियरेंस 187 एम एम का मिलता है। हेडलाइट्स आप इसके देखोगे तो यहाँ पर प्रोजेक्टर हेडलाइट्स नहीं मिलती है और ना ही एलईडी हेडलाइट्स है। यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर मिलता है नीचे और हेलोजन हेडलाइट सेटअप मिलता है, डुअल बैरल में है। नीचे फॉग लाइट्स नहीं मिलती और डीआरएल भी इसमें नहीं मिलती है आपको। टॉप मॉडल से 5-6 लाख रुपए सस्ती है, तो कुछ चीज़ें आपको बाहर से लगवानी पड़ेंगी, लेकिन ये वर्थ है। इस वेरिएंट में ग्रिल भी इसकी सिल्वर कलर में मिलती है, जो कि टॉप मॉडल में क्रोम में आती है। साइड प्रोफाइल में आप नोटिस करोगे इसके अलॉय व्हील्स के, तो यहाँ पर अलॉय व्हील्स मिसिंग है, लेकिन जो टायर प्रोफाइल है वो है two forty five sixty five R seventeen, सत्रह इंच का ही टायर प्रोफाइल मिलता है आपको। आप कंपनी से ही या फिर बाहर से ही अलॉय व्हील्स लगवा सकते हो 17 इंच के। यहाँ पर फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलते हैं और पीछे ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं। फुट स्टेप आपको ज़रूर मिल जाता है यहाँ पर, ये कंपनी ही प्रोवाइड करती है इस वेरिएंट में। ऊपर रूफ रेल्स मिल जाती है जो कि सिल्वर कलर में है, एंड जो साइड में यहाँ पर जो क्रोम की लाइनिंग आती है वो यहाँ पर मिसिंग है, लेकिन ये आप बाहर से लगवा सकते हो, ये एक एक्सेसरीज में आपको मिल जाएगी। इसमें काम के सारे फीचर्स आते हैं जो मेन मेन है, लेकिन जो कॉस्मेटिक फीचर्स है वो सिर्फ आपको बाहर से लगवाने पड़ेंगे, बाकी सारे फीचर्स इसमें भर भर के मिलते हैं। इसी वजह से तो मैंने कहा है ये वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। आप ये वेरिएंट लेके आपके टेस्ट के हिसाब से इसे मॉडिफाई कर सकते हो। अलॉय व्हील्स का भी आपको चूज करने का ऑप्शन मिल जाता है मार्केट में। गाड़ी के ऑन रोड प्राइस 19.5 लाख के अंदर आपको ये ऑन रोड पड़ जाएगी। यहाँ पर इसका ओवरव्यू हम देखोगे तो ये टर्न इंडिकेटर के साथ है एलईडी में, और ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, फोल्डेबल नहीं है। गाड़ी का जो रोड प्रेजेंस है ना वो बिग डैडी ऑफ एसयूवीज इसे यूं ही नहीं कहा जाता। आप यहाँ से देखोगे ना इसे तो यहाँ से रियल में आप फील कर पाओगे इस गाड़ी को। रियर से देखने पर इसे बहुत लोगों के अलग-अलग ओपिनियंस हो सकते हैं, लेकिन रियर बम्पर पे यहाँ पर क्रोम की लाइनिंग जरूर आपको मिल जाती है और यहाँ पर रिवर्स लाइट भी है, पार्किंग सेंसर्स भी इसमें मौजूद है। और थोड़ा पास से दिखाता हूँ मैं, यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर्स भी मिल जाते हैं रियर बम्पर पे और सिल्वर कलर में आपको स्किड प्लेट भी दी जाती है।
ये गाड़ी जब से लॉन्च हुई है तब से इसके दीवाने बढ़ते ही जा रही है। इसकी टेल लाइट्स खासकर तो बहुत लोगों के में कंफ्यूजन है कि ये कैसी है, वैगनर जैसी है या फिर वॉल्वो जैसी है। तो यहाँ पर देखने में अलग अलग चॉइसेस हो सकती है, लेकिन पर्सनली मैं बताऊँ तो अच्छी लग रही है यहाँ पर। यहाँ पर वाइपर मिल जाता है, ऊपर स्टॉप लैम्प के साथ स्पॉइलर है और वॉशर भी इसमें मिल जाता है, लेकिन डिफॉगर इसमें नहीं आता है। रियर लुक्स आप देख सकते हो, अच्छे खासे लुक्स है, वाइड लगती है बहुत ज़्यादा। दूसरी साइड से लेकिन आपको यहाँ पर एड्रेनॉक्स की बैजिंग मिल जाती है। एड्रेनॉक्स टेक्नोलॉजी इसमें आती है क्योंकि इसमें टच स्क्रीन दी जाती है जो टॉप मॉडल में आती है वही। और यहाँ पर इसका फ्यूल कैप है 57 लीटर का इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी है, चाहे पेट्रोल लो या फिर डीजल लो। आइए दोस्तों इसका इंटीरियर देखते हैं और इंटीरियर देखने से पहले इसके प्राइजेस में फिर से बताना चाहूँगा। सोलह लाख पाँच हज़ार रुपये इसकी एक शोरूम प्राइस है। Z six variant manual की मैं बात करूँ, ऑन रोड ये साढ़े उन्नीस लाख रुपए की पड़ जाएगी। चलिए इसका इंटीरियर देखते हैं और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो मैं यहाँ पे फील कर पा रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा भारी इसके डोर्स है और जो भी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर महिंद्रा ने यूज़ की है ना वो गजब की है। फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिलती है आपको इसमें। चाबी देखते हैं इसकी, तो यहाँ पर इस तरह की फ्लिप की मिलती है आपको तीनों बटन्स के साथ, जो कि सारी गाड़ियों में आती है महिंद्रा की। इसी तरह की आपको चाबी मिलती है। फॉलो मी हेडलैम्प का बटन है, लॉक अनलॉक के लिए भी बटन यहाँ पर दिए जाते हैं दो। हेलोजन में यहाँ पर बल्ब्स मिलते हैं जैसे कि मैंने बताया आपको। चलिए इसका इंटीरियर देखते हैं अब। डोर पैनल जो है ना वो आपको थ्री टोन में मिलता है, coffee brown colour, silver colour और ब्लैक कलर। ये ब्राउन वाला जो कलर है ये टॉप मॉडल में सॉफ्ट टच में आता है, लेकिन यहाँ पर हार्ड प्लास्टिक में है। चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक के लिए बटन दिए हैं अलग अलग और ओवरएम कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर नॉब है। ये पैनल पूरा सिल्वर कलर में मिलता है, ग्लॉसी में। नीचे स्पीकर मिल जाता है आपको और बॉटल होल्डर मौजूद है। स्पीकर चार मिलते हैं इसमें चारों डोर्स पे और ट्विटर्स इसमें आगे दो मिल जाते हैं आपको। चलिए चाबी लगाते हैं यहाँ पर। और इसके सीट्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको पूरी फैब्रिक सीट्स मिलती है टॉप मॉडल में, हालांकि इसमें लेदर की सीट्स आती है। फ्रंट में दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट है और driver side seat height adjustable जरूर मिल जाएगी, मैन्युअली एडजस्ट करना पड़ेगा आपको। गाड़ी का जो प्रोफाइल है ना वो बहुत हाई प्रोफाइल है, तो चढ़ने के लिए आपको यहाँ से पकड़ना पड़ेगा और फिर फुट स्टेप पे पैर रख के चढ़ना पड़ता है। तो यहाँ से करते हैं इसका इग्निशन ऑन और आप देखना इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो इस तरह से आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो कि देखने में रेट्रो लुक देता है और क्लासी लगता है। और बीच में आपको स्क्रीन भी मिलती है जिसमें टैकोमीटर मिलता है और डिस्टेंस टू एम्प्टी वगैरह आपको शो करता है। बाकी इंटीरियर में कोई कमी नहीं मुझे देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि इसमें Z6 variant में ही आपको सारे चीज़ें आपको टॉप मॉडल वाली मिल रही है। टच स्क्रीन ले लो, इसका क्रूज कंट्रोल ले लो या फिर टॉप मॉडल वाली आपको फील देने वाली है। इस साइड स्पीडोमीटर है और इस साइड आरपीएम मीटर मिलता है। और फिलहाल जो हमारे पास वेरिएंट है वो ऑटोमेटिक है, तो यहाँ पर आपको गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर भी मिल जाता है इसमें। अभी पी पे है गाड़ी तो यहाँ पर पी शो कर रहा है। और इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को कंट्रोल कहाँ से करोगे तो स्टीयरिंग पे यहाँ पर कंट्रोल दिए हैं सारे, यहाँ से कंट्रोल करोगे आप इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को। सेटिंग्स वगैरह आपको चेंज करनी होंगी तो वो भी यहाँ से हो जाएंगी। और गाड़ी के जो किलोमीटर है या फिर टैकोमीटर है या फिर डिस्टेंस टू एम्प्टी या फिर मैप वगैरह, वो सारी चीज़ें आप देख सकते हो, बीच में ही दिखाई दे रहा है इसका मैप। तो ये सारे फीचर्स आपको Z6 variant में मिल जाते हैं। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट देखते हैं तो यहाँ पर टिल्ट एडजस्टमेंट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं है इसमें। हालांकि सेफ्टी फीचर्स के नाम पर दो एयरबैग्स आपको स्टैंडर्ड मिल जाते हैं। यहाँ पर हेडलाइट के रिलेटेड कंट्रोल्स है और यहाँ पर वाइपर के रिलेटेड सारे कंट्रोल्स है। क्रूज कंट्रोल भी इसमें मिल जाता है। और स्टीयरिंग व्हील देखोगे तो ये पूरा लेदर रैप नहीं है। यहाँ पर हेडलाइट लेवलिंग के लिए सिर्फ बटन है, बाकी के बटन्स नहीं है। और स्टीयरिंग के लेफ्ट साइड में आपको ऑडियो के रिलेटेड मतलब स्क्रीन के जो बटन्स आते हैं वो मिलते हैं, और वॉल्यूम अप डाउन करने के, कॉल उठाने के, कट करने के। यहाँ पर आठ इंच की टच स्क्रीन मिलती है जिसमें एंड्रॉइड ऑटो मिलता है। एप्पल कारप्ले भी जल्दी आने वाला है, लेकिन ये Scorpio n में आने में अभी टाइम है, लेकिन एंड्रॉइड ऑटो ज़रूर मिलता है। और बाकी इसमें यूएसबी कनेक्टिविटी भी मिलती है और ऑक्स कनेक्टिविटी नहीं मिलती है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी ज़रूर मिल जाती है। उसके नीचे ही मैनुअल एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल इसमें नहीं आता है। और ये वाले बटन स्क्रीन के हैं सारे। यहाँ पर हिल डिसेंट कंट्रोल का बटन है, ड्राइविंग मोड चेंज करने का बटन है, और ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है, हज़ार्ड लाइट का बटन है। इस तरह के बटन यहाँ पर मिल जाते हैं आपको बीच में। और ये गाड़ी ऑटोमेटिक है तो यहाँ पर सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर मिल जाता है। अगर मैनुअल लोगे तो six speed manual transmission gear box मिलता है। दो कप होल्डर सेंटर कंसोल में मिलते हैं। आर्म रेस्ट इसका सॉफ्ट टच में है और इसके अंदर भी अच्छी खासी स्टोरेज आपको मिल जाती है। भगवान जी को रखने के लिए यहाँ पर स्पेस दिया है, आप कुछ भी लगवा सकते हो यहाँ पर। और इस साइड ग्लो बॉक्स देखोगे तो ग्लो बॉक्स थोड़ा सा छोटे साइज का और ये कूल्ड है। यहाँ पर जो टेक्सचर है वो भी हार्ड प्लास्टिक में है, सॉफ्ट टच में नहीं है, लेकिन लगता है कि ये सॉफ्ट टच होगा। यहाँ पर मैनुअल I R V M है, सनग्लास होल्डर है, सनरूफ भी मिलती है, तो सनरूफ के रिलेटेड सारे बटन्स मिलते हैं। तो इसी वजह से भी ये वेरिएंट सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बन जाता है, क्योंकि इसमें टच स्क्रीन मिल जाती है, सनरूफ मिल जाती है, मॉडिफिकेशन करने के लिए खुली छूट मिल जाती है। तो सनरूफ ओपन करने के लिए यहाँ पर बटन है, चलिए ओपन करते हैं इसे। तो वन क्लिक में ये ओपन हो जाती है और वन क्लिक में ही ये बंद भी हो जाती है और ये मैन्युअली बंद करना पड़ता है। इसके जो लाइट्स है वो एलईडीज़ में मिलते हैं दोनों साइड। यहाँ पर मिरर नहीं मिलता, इस साइड माइक है और यहाँ पर भी कुछ नहीं मिलता। एक तो इतनी बड़ी गाड़ी है और ऊपर से इतना ज़्यादा प्रीमियम लग्जरी इंटीरियर मिल रहा है आपको सिर्फ सोलह लाख पाँच हज़ार रुपये की एक शोरूम प्राइसिंग में। इस बात के लिए तो मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा महिंद्रा को। आइए दोस्तों इसके रियर में चलते हैं और रियर का स्पेस दिखाते हैं आपको और देखते हैं क्या चीज़ें वहाँ पर मिसिंग है या फिर क्या एडिशनल आपको मिल जाता है इसके नीचे वाले वेरियंट से। तो यहाँ पर इसका डोर पैनल हार्ड प्लास्टिक में मिल जाता है, पावर विंडो का कंट्रोल है, नीचे बॉटल होल्डर है और स्पीकर मिल जाता है। एक तो इस गाड़ी की विड्थ इतनी ज़्यादा है ना, तो यहाँ पर तीन जन आराम से बैठ पाएंगे और तीन हेडरेस्ट भी यहाँ पर मिल जाते हैं, जिनमें से दो एडजस्टेबल है और सेंटर वाला जो हेडरेस्ट है वो आपको फिक्स हेडरेस्ट मिलता है।
और देखने वाली चीज़ होगी कि जिसमें रियर हैंडरेस्ट है कि नहीं। जी हाँ है इसमें हैंडरेस्ट। बीच में दो एसी वेंट्स है, नीचे टाइप सी पोर्ट है चार्जिंग के लिए और एसी के लिए नॉब भी है। और हम भी ज़्यादा बड़ा नहीं है बिल्कुल भी। ऊपर हेडरूम भी आपको अच्छा खासा मिल जाएगा और लाइट्स भी है पीछे की तरफ।
आइए दोस्तों इसका बूट स्पेस देखते हैं। बहुत लोगों को शिकायत है कि Scorpio n में बूट स्पेस है ही नहीं, सारी सीट्स ऊपर होने के बाद। चलिए चेकआउट कर लेते हैं हम भी। ये बॉक्स हटाते हैं पहले तो।
इसके नीचे आप देखोगे तो यहाँ पर बेसिकली टूल किट मिलती है आपको और स्पेयर व्हील खोलने के लिए जगह है। इस तरह से सीट फोल्ड करने पर ये 460 लीटर का बूट स्पेस है, लेकिन आप इसकी सीट को ऐसे लगाओगे तो ये बूट स्पेस कम हो जाएगा, बहुत ही कम हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर मुश्किल से ही एक दो बैग आ पाएंगे, इतनी जगह है। चलिए इसे रखते हैं यहाँ पर और इसे करते हैं बंद। चलिए देखते हैं इसके थर्ड रो में जाने के लिए कैसे एंट्री है। तो यहाँ से आप देख सकते हो ये सीट फोल्ड करने के लिए यहाँ पर एक लीवर है, इसे पुल करते ही ये सीट फोल्ड हो जाएगी। तो यहाँ से आप एंट्री कर सकते हो थर्ड रो में। थर्ड रो में यहाँ पर एसी वेंट्स नहीं मिलते हैं आपको Scorpio n में किसी भी मॉडल में, सिर्फ एक्स यू वी सेवन हंड्रेड में थर्ड रो में एसी वेंट्स आते हैं। चलिए आइए इसका इंजन देखते हैं। और ये सिर्फ Z6 variant इसका सिर्फ और सिर्फ डीजल इंजन के साथ आता है, पेट्रोल इंजन ऑप्शन आपको Z6 variant में नहीं मिलता। इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस बताओ तो 2.2 लीटर का 4 सिलेंडर डीजल इंजन है जो प्रोड्यूस करता है 173 PS power और 370 Nm टॉर्क। माइलेज के मामले में ये लगभग 15-16 की माइलेज ये आपको हाईवे में देगी और सिटी में ये 12-13 की एवरेज देने वाली है। बाकी माइलेज तो आपके चलाने के हैबिट के ऊपर भी डिपेंड रहता है। मैंने कई लोगों से सुना है कि ये 17 के माइलेज भी कई लोग निकाल रहे हैं इससे, और 10-12 की भी कई लोग निकाल रहे हैं। ये अलग-अलग चॉइसेस और चलाने के हैबिट के ऊपर डिपेंड रहता है। बाकी इंजन इसमें बहुत अच्छे से ट्यून किया है। यही इंजन हमें एक्स यू वी सेवन हंड्रेड में मिलता है और उसमें one eighty five B H P power produce करता है। और यही इंजन हमें थार में भी मिलता है और थार में यह engine one thirty B H P power produce करता है। मतलब अलग-अलग गाड़ियों में अलग-अलग पावर ये प्रोड्यूस करता है और अलग-अलग काम अपने निकाल के देता है। और ये गाड़ी फोर बाई फोर में भी अवेलेबल है टॉप मॉडल्स में, और Z6 variant इसका फोर बाई फोर में नहीं आता है। बाकी आपको ये मॉडिफाई करनी होगी आपके टेस्ट के हिसाब से, तो ये वेरिएंट आपके लिए बेस्ट है और वैल्यू फॉर मनी भी है। सोलह लाख पाँच हज़ार रुपये इसकी एक शोरूम प्राइस है। सनरूफ भी इसमें आ जाती है और इंटीरियर पूरा टॉप मॉडल वाला टच स्क्रीन के साथ और क्रूज कंट्रोल के साथ मिल जाता है आपको। सोलह सत्रह लाख में तो आपको एक छोटी गाड़ी या कॉम्पैक्ट एसयूवीज ही आएंगी, लेकिन ये फुल साइज सेवन सीटर एसयूवी आपको एक मिल रही है 16 लाख की एक शोरूम प्राइसिंग में। तो आप इसे खरीदना पसंद करोगे या फिर कोई छोटी गाड़ी पसंद कर, खरीदना पसंद करोगे, वो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और कमेंट में ये भी बताइएगा कि ये वेरिएंट आपको वैल्यू फॉर मनी लगता है कि नहीं। इसी तरह की नॉलेजफुल एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care and bye.